इससे पहले इस particular topic में मैं बात करूँ मैं चाहता हूँ कि आप सबसे पहले अपने इस दोस्त का नाम याद करो जो जिसके साथ अपने travel करा और जिसको पूरी की पूरी जगे चाहिए अपने ले यानि कि कभी आप वो अपनी seat या कोई वो अपनी कोई भी चीज या कोई भी कर लिया है तो मैं चाहता हूँ आप अपने इस दोस्त का नाम रख दो ब्लॉक बेसिकली मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप इस इंस्टाग्राइम पर या किसी सोचल मीडिया में या फिर कहीं पर WhatsApp कहीं पर भी ब्लॉक करो यह नहीं मैं वो कहना चाहता हूँ मैं चाहता हू लेता है वोगर मेरा ब्राउजर है और अगर मैं यहाँ पर इतना ही है तो यह जो जितनी रिमेनिंग जगह है यह किसी सांथ नहीं करेगा यह ब्लॉक को पूरी जगह चाहिए no matter what चाहे वो इतनी use करें चाहे वो इतनी use करें कितजी यूजकराए कितनी use करनी हो उस block के उपर या फिर उस content के उपर जो अपने उस block के लिखावा है या जो भी इस block का size है लेकिन width वो पूरी लेगा यानि कि अगर मैं यहां पर एक heading लिखना चाहता हूँ और मैं दूसरी हैडिंग उसके बगल में चाहता हूँ तो भाई सीधा तरीका तो है नहीं जब तक मैं स्टेमेल और स्टेमेल का और एक होते हैं इनलाइन तो बिसिकली ब्लॉक वो हैं जिनको शेर करना बिल्कुल पसंद यह बहुत बत्तमी इसलाइन को सारे जगे खुदी ही चाहिए इनलाइन बिचारे वो हैं मासूम से जिनको कोई पर डरा धंका के इनकी साथ जगे शेर कर लेता है और कुछ लोग होते हैं जो आपके साथ बैठेंगे और आपको उतना पिछका देंगे सीट में कि आप सिर्फ उतनी जगे लेपा दो जिदने में आप फिट होगे मतलब ब मेरा कोई और इनलाइन एलिमेंट प्लीज नोट कोई और इनलाइन एलिमेंट जो जो पुरी जगे नहीं मांता है उसके साथ यह शेर कर सकता है यानि कि मैं 3-4 लिंक एक साथ ढ़ल सकता हूँ means difference यह है कि जो ब्लॉक है वो पुरी विट लेता है इनलाइन पुरी विट नहीं लेता है अब इसको मैं रियल लाइफ में एक्सेंपल में कोड में दिखाता हूँ कि यह चीज किस तरीके से काम करती है so let's just see how it appears on a front end so basically मैंने दो एलिमेंट यह यह जो मेरा एक मेरा टैग होता है और एक मेरा इनलाइन टैग होता है तो basically एक इनलाइन टैग के साथ एक लाइन पर है सकता है लेकिन जो block tags होते हैं या block elements होते हैं एक element पूरी width use करता है आपको आपको रियल लाइफ में दिखाता है आपको बहुत ही easily समझ माँ जागा for example अगर मैं h1 के साथ के बगल में एक और h1 लिखना चाहूं या में भी चलो h2 लिखना चाहूं तो let's see how it performs so as you can see code मेरे में चाहता था लेकिन अगर आप मेरा front end देख रहों on the right hand side on the left hand side you will see that it is not happening but what happens if I tried the span so अगर मैं span पर लिखता हूं so let's see if यह एक line पर आते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि जो मेरा span है जो मेरे inline है तो basically वो inline एक line पर आ गए है यानि कि inline एक साथ आपस में जगे शेर कर सकते हैं जो width होती है overall जो width है मेरे browser की वो share कर रहे है लेकिन एक block element share नहीं करता है इसको मैं थोड़ा अगर आप इस यहां पर inspect करता हूं अगर मैं inspect करूं अगर अगर मैं इसको select करता हूं तो आप देखोगे कि भले वो use भले text थोड़ा है like block यहां पर खतम हो रहा है लेकिन उसने पूरी width consume करी है no matter what वो अपनी जगे किसना share करने को तेयार ही नहीं है अग अगर मैं inline की बात करूं आप यहां पर देखो inline के है जितनी जगे उससे चाहिए particularly server उतनी जगे उसने consume करी है उतनी जगे उसने घेरिया और कोई जगे उसने अटा वो नहीं करी है cover नहीं करी है same दूसरे element के लिए so यह difference है major difference और एक लोत है यह difference है block और एक inline element I hope आपको concept में आया होगा यह बहुत जादा important है और यह बहुत जादा common है अगर यह आपको clear नहीं होगी अभी तो यह आपको आगे जगे बहुत issue करने वाला है so if you have any query any question please let me know via the chat or in the comment I will try to get back to you as when as possible and with that being said let's just jump to the next topic